आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा कमाल किये क्योंकि आज मैं आपको माइनक्राप की एक ऐसी हॉंटेड और एक ऐसी सीड बताने वाला हूं जिसके अंबर आपको मिलने वाला है आज तक का सबसे टेंजरस जी हां सबसे टेंजरस एंटिटी तो आप वीडियो पूरी देखनी है जी हां आज मैं आपको माइनक्राप के 1.14 का जी हां 1.14 की एक ऐसी मिस्टीरियस और ऐसी डार्कनेस सीड बताने वाला हूं जिसके अंदर सबसे पहले एक ऐसा घ्लिच एक ऐसा एंटिटी मिला था जो हमें बिल्कुल भी फाइट में फाइट ज तो हम पता करेंगे क्या 1.19 में ये सीड काम करती है और नहीं तो दोस्तों चलिए आज की वीडियो हम शुरू करते हैं और चलते हमारे इस माइनक्राप के नए वर्ल्ड में उससे पहले अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजे शेयर कर दीजेगा सा आपको नाम दे देना है आपको सीड के अंदर आना है और सीड आपको step by step follow करनी है आपको सीड डालनी है 8 3 1 6 4 5 2 3 9 7 8 5 2 6 4 223 आपको ये वाली सीड डाल देनी है उतके बाद आप अपने इसाफसे सेटिंग को ओन कर सकते हो और अपने वर्ल्ड को आप जनरेट कर लिजे तो मैं आप उत्यैक्त देर वेट कर ले ता हूं हमैं इस the GB जाएंगे एक डेजर्ट बायोम के पुर्व में यहीं से कड़ें वाले हैं तो हम चाहिं झाले इस तरफ और बॉड़ मुझे मिल जाएगा तो म我想api जी दून बनुगा जैसे कि यह देख सकते हैं आप लोग यह कुछ दिखाई दे रहा है तो इसे तोड़ने पर हमें जो है string मिलती है तो मैं अपनी journey continue करता हूँ और मैं चलने वाला हूँ almost 10,000 block और अगर इस वर्ड के अंदर मुझे कोई entity या फिर कोई monster seed मिलती है तो मैं आपको जरूर बताऊंगा चली दोस्तो आज की वीडियो हम शुरू करते हैं और मुझे वहाँ पे एक wood दिखाई दे रहा है तो मैं वहाँ से wood collect करके अपनी लिए tool बना लूगा तो चली दोस्तो आज की वीडियो शुरू करते हैं और चलते हैं हमारे नए minecraft की journey पे तो दोस्तो आखिरकार हम ocean में पहुच चुके हैं और अभी तक मुझे इस वर्ड के अंदर कोई भी entity नहीं मिलाए और night भी हो चुकी है और मैं almost 3000 block आगे आ चुका हूँ तो मुझे अब भी जो है आट 7000 block आगे जाना है तो मैं अपनी journey continue रखने वाला हूँ और आगे चलके आपको बताऊँगा क्या minecraft के इस वर्ड के अंदर कोई entity हमें मिलेगा या नहीं मिलेगा तो मैं अपनी journey continue रखता हूँ तो दोस्तों आखिरकार मुझे थड़ा और वूड कलेट कर लेना चाहिए क्योंकि मैं 6000 block पार कर चुका हूँ और मेरे पास वूड अब नहीं है अगर मेरे तूल तूट जाते हैं तो मुझे वूड की बहुत जरूरत होगी और मेरे पास इस टोन भी बिल्कुल भी नहीं है तो मैं अपनी journey start रखूँगा और मैं आगे चलने वाला हूँ और साथ ही मैं अपने लिए food भी और ज़्यादा collect करता जाऊँगा ताकि अगर किसी भी तरह की problem हो तो हमें जो है food हमारे पास देर सारा मिल सके तो चलिए दोस्तो आज की journey हमें start रखेंगे और हम जाने वाले almost 10,000 block तो अभी तक मैंने केवल 6,000 block की complete कियें तो आगे की journey हम complete करके आपसे मिलते हैं तो दोस्तो आखिरकार मैं 10,000 block complete करने वाला हूँ लेकिन अभी तक मुझे इस world के अंदर ना ही minecraft का कोई monster मिलाए और ना ही कोई village अभी तक मिलाए तो मैं almost 10,000 block complete करने वालों आप लोग देख सकते हो लेकिन हमें यहाँ पे एक village दिख चुका है और minecraft का हमारा सबसे पहला village यह हमें मिल चुका है इस seed का तो यहाँ पे अब लूटने का कोई फाइदा ही नहीं है क्योंकि मैं 10,000 block complete कर चुका हूँ और इस world के अंदर मुझे कोई भी monster नहीं मिला ना ही कोई entity मुझे मिलाए तो आज की हम journey यहीं पे समाप्त करते हैं और क्यों न हम golem से पंगा लेकर यहीं पे मर जाते हैं तो हमारी journey complete हो चुकी है और इस world के अंदर हमें कोई भी entity नहीं मिलाए तो हो सकता है कि 1.19 में यह काम नहीं करता है तो 1.19 में आप लोग इसे try करना चाहते हो तो 1.14 में आप इसे try कर सकते हो 100% work करेगी तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं हमारी next video में तब तक के लिए take care